नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का hpexamaffairs में। आज हम Himachal GK के वो सारे क्वेश्चन करने वाले हैं जो भी HPSSC ने 2022 में अपने डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे हैं। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट मैसेज कर रहे थे, सर ऐसी पीडीएफ बनाइए जिसमें Himachal GK के वो सारे क्वेश्चन हो जो 2022 में आए। तो पीडीएफ तैयार हो गई है और इसमें मैंने स्टार्टिंग में वही क्वेश्चन रखे हैं जो आपको डिफिकल्ट लगेंगे, क्योंकि HPSSC आजकल कुछ ऐसे क्वेश्चन डाल रहा है जो हमें बुकों में ढूंढने से भी नहीं मिलते, तो वो आपको स्टार्टिंग में मिलने वाले हैं। और एक चीज़ और आपको बताता हूँ, हमारा जो मोबाइल एप्लीकेशन है वो तैयार हो गया, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उसे डाउनलोड कर लेना। अगर आप हिमाचल प्रदेश में किसी भी टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं तो आपको उसका कोर्स वहां पर जरूर मिल जाएगा और आप हिमाचल के बेस्ट टीचर्स के साथ पढ़ सकते हैं और एक कंप्लीट सोर्स रहेगा। उसके अलावा आपको कुछ भी फॉलो करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, उसे चेकआउट जरूर करना। आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। HPSSC के जो भी Himachal GK क्वेश्चन आए 2022 में वो सारे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, how many turbines are there in 800 megawatt coal dam project. तो कह रहा है 800 मेगावाट कोल बांध परियोजना में कितनी टरबाइन है। तो पहले तो आपसे पूछता था कि कोल डैम जो परियोजना है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, कौन सी रिवर पे है, कितनी उसकी पावर है। अब पूछने लगे टरबाइन कितनी है, तो बताइए कितनी टरबाइन है, 2 है, 3 है, 4 है या 5 है। फर्स्ट का राइट आंसर क्या होगा, जो कोल डैम परियोजना है उसमें कितनी टरबाइन है, 2, 3, 4 या 5। फर्स्ट का राइट आंसर है ऑप्शन सी 4। तो 4 टरबाइन है कोल डैम परियोजना में। फर्स्ट का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, which European company introduce tea in Kangra valley. तो कह रहा है कौन सी यूरोपियन कंपनी कांगड़ा घाटी में चाय लाए। तो बताइए उस यूरोपियन कंपनी का क्या नाम है। Nishan tea company, Tissot tea company, East India company या पेल्को टी कंपनी। तो बताइए कौन सी यूरोपियन कंपनी कांगड़ा वैली में चाय लाई। सेकंड का राइट आंसर क्या होगा, सेकंड का जो राइट आंसर है वो है option A Nishan tea company. तो जो निशान टी कंपनी है ये एक यूरोपियन कंपनी है जो कांगड़ा वैली में टी लाई थी। सेकंड का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, which famous school of Shimla was based on the model of Winchester Rugby and Marlborough schools of England. तो कह रहा है शिमला का कौन सा फेमस स्कूल है जो इनके मॉडल में है, जो ये दो स्कूल बता रखे हैं विंचेस्टर रग्बी और मार्लबोरो स्कूल के, इंग्लैंड का जो स्कूल है इनके मॉडल पे बने हुए हैं। तो बताइए कौन सा स्कूल है शिमला का, Saint Edward school, Bishop Cotton school, Saint Thomas school या ऑकलैंड हॉल स्कूल। तो शिमला का कौन सा प्रसिद्ध स्कूल इंग्लैंड के विंचेस्टर रग्बी और मार्लबोरो स्कूल के मॉडल पर आधारित है। तो थर्ड का राइट आंसर क्या होगा, थर्ड का जो राइट आंसर है वो है बिशप कॉटन स्कूल। सेकंड इसका राइट आंसर है बिशप कॉटन स्कूल। तो देखिए आजकल जो लेवल है कितना हाई कर दिया, तो ये क्वेश्चन तो मुझे लगता नहीं बुकों में भी आपको मिलने वाले हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, mister Vedram Thakur, a master weaver having his private internship, join Butiko in 1956 on the motivation of. तो इसमें ये कहना चाहता है ये वेदराम ठाकुर हैं, ये एक मास्टर वीवर थे, इन्होंने जो बुटिको है उसे 1956 में ज्वाइन किया था, किसकी मोटिवेशन में, यानी किसने उन्हें मोटिवेट किया था, तो उनका आपको नाम बताना है।
गुरचरण सिंह, बंसीलाल पहाड़ा या कलोरेनिक या लालचंद प्रार्थी। तो बताइए फोर्थ का राइट आंसर क्या? फोर्थ का जो राइट आंसर है वो है गुरुचरण सिंह। तो गुरुचरण सिंह थे, इन्होंने वेदराम ठाकुर को मोटिवेट किया था बुटीको को 1956 में ज्वाइन करने के लिए। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है, in which year municipal committee, जो शिमला की म्युनिसिपल कमेटी थी, was converted to municipal corporation. तो इसमें पूछ रहा है कौन से साल में जो शिमला की म्युनिसिपल कमेटी थी उसे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में बदला गया? 1986 में, 1992 में, 1996 में या 2001 में? तो बताइए फिफ्थ का राइट आंसर क्या होगा? जो शिमला म्युनिसिपल कमेटी थी उसे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में कब बदला गया? 1986, 1992, 1996 या 2001? तो बताइए फिफ्थ का राइट आंसर क्या है? फिफ्थ का जो राइट आंसर है वो है 1986। तो म्युनिसिपल कमेटी जो शिमला की थी उसे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में बदला गया 1986, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं six, Himachal indigenous architecture style is popularly known as. तो कह रहा है हिमाचल की देशी वास्तुकला शैली प्रचलित रूप से कही जाती है। तो बताइए क्या कहा जाता है हिमाचल की जो इंडिजिनस आर्किटेक्चर स्टाइल है? कथ कुनी, कष्ट नकाशी, छप्परछाना या कढ़ाई बुनाई। तो बताइए सिक्स्थ का राइट आंसर क्या होगा? सिक्स्थ का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए कतकुनी। ठीक है, कतकुनी कहते हैं जो हिमाचल का इंडिजिनस आर्किटेक्चर स्टाइल है, तो कतकुनी उसे कहते हैं। सिक्स्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। सेवन देखते हैं, Dhamu Shah fair is held in which district of HP. तो कह रहा है हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में धामू शाह मेला लगता है? तो बताइए धामू शाह मेला ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में लगता है? ऊना में, चंबा में, सोलन में या कांगड़ा में? तो सेवंथ का राइट आंसर क्या होगा? सेवंथ का जो राइट आंसर है वो है कांगड़ा। तो कांगड़ा में कौन सा मेला लगता है? धामू शाह। तो जो धामू शाह मेला है ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में लगता है। सेवंथ का राइट आंसर ऑप्शन डी है। एट्थ है, who build the temple of Sandhya Devi at Jagat Sukh. तो कह रहा है किसने जगत सुख में संध्या देवी का मंदिर बनवाया था? आपको उस राजा का नाम बताना है। हंसपाल, मदनपाल, किरलपाल या उर्धनपाल। तो बताइए who build the temple of Sandhya Devi at Jagat Sukh. तो जगत सुख में संध्या देवी का टेम्पल किसने बनाया था? एट्थ का जो राइट आंसर है वो है उर्धनपाल। ठीक है, एट्थ का राइट आंसर उर्धनपाल ने संध्या देवी का जो मंदिर था वो कहाँ बनाया था? जगत सुख में। एट्थ का राइट आंसर ऑप्शन डी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, Which of the following place used to be the hot weather seat of the commissioner of Jalandhar division during the British Raj? तो एक बार हिंदी में पढ़ लेते हैं। ब्रिटिश राज के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा स्थान जलंधर मंडल के कमिश्नर के ग्रीष्मकालीन निवास के लिए प्रयुक्त होता था? तो बताइए कौन सा स्थान था जो जलंधर के कमिश्नर थे, डिविजनल कमिश्नर, वो कहाँ पर बैठते थे, उनका ग्रीष्मकालीन स्थान था? बैजनाथ था, कुनिहार था, सुबाथू था या धर्मशाला था? तो नाइन्थ का राइट आंसर क्या है? नाइन्थ का जो राइट आंसर है वो है सुबाथू। ठीक है, जो कमिश्नर थे जलंधर के वो कहाँ बैठते थे, उनका ग्रीष्मकालीन निवास कहाँ था? सुबाथू में था। नाइन्थ का राइट आंसर ऑप्शन सी था।
चलिए टेंथ देखते हैं। When was bonded labour system act passed in Himachal Pradesh? तो कह रहा है ये जो बॉन्डेड लेबर सिस्टम एक्ट है ये हिमाचल प्रदेश में पास कब हुआ? 1976 में, 1982 में, 1987 में या 1992 में? तो टेंथ का राइट आंसर क्या होगा? टेंथ का जो राइट आंसर है वो है 1976। तो 1976 में बॉन्डेड लेबर सिस्टम एक्ट है वो हिमाचल प्रदेश में पास हुआ था 1976 में। Which ruler did not attend the Shimla Hill State Conference in 1939? तो बताइए कौन सा राजा था, यानी कौन सी डिस्ट्रिक्ट का राजा था जिसने शिमला हिल स्टेट कॉन्फ्रेंस 1939 में अटेंड नहीं की थी? मंडी, बिलासपुर, बुशहर या भागल? तो इलेवंथ का राइट आंसर क्या हुआ? इलेवंथ का जो राइट आंसर है वो है बिलासपुर। तो आपको बताया बिलासपुर की लास्ट राजा कौन थे? आनंद चंद। तो वो तो चाहते नहीं थे हिमाचल प्रदेश में मिलना, तो वो तो चाहते थे कि उनकी अलग ही स्टेट बन जाए या अलग ही कंट्री बना दो, तो इसलिए उन्होंने अटेंड नहीं की थी शिमला हिल स्टेट कॉन्फ्रेंस 1939 में। इलेवंथ का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी बिलासपुर। तो अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आ रहे तो आपने ऐसा नहीं सोचना आपकी तैयारी अच्छी नहीं है, क्योंकि ये अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, ये आपको कुछ तो बुकों में भी नहीं मिलेंगे। तो ऐसा है जो अच्छी से अच्छी तैयारी भी कर रहा है वो भी इन क्वेश्चन में थोड़ा कन्फ्यूजन उसे हो सकते हैं। तो जो ये पीडीएफ रहेगी मैंने अपने स्टूडेंट्स को दे दी है जिन्होंने हमसे स्टडी मटेरियल ले रखा है। तो अगर आप भी हमसे किसी भी एग्जाम का स्टडी मटेरियल लेना चाहते हैं हिमाचल प्रदेश में, आपको इस नंबर पे WhatsApp करना है seven zero one eight one eight six five six one. यहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल और टेस्ट सीरीज की डिटेल्स मैं दे दूंगा हिमाचल प्रदेश के सभी एग्जाम्स की। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेल्थ है, in which year Angora rabbit breeding farm was started in HP? तो कह रहा है हिमाचल प्रदेश में अंगोरा खरगोश प्रजनन फार्म किस वर्ष में स्थापित हुआ? तो बताइए कौन से वर्ष में स्थापित हुआ था ये अंगोरा रैबिट ब्रीडिंग फार्म? 1965 से 66, 1972 से 73, 1980 से 81, 1984 से 85। तो बताइए ट्वेल्थ का राइट आंसर क्या होगा? ट्वेल्थ का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी 1972 से 73 में। तो जो अंगोरा रैबिट ब्रीडिंग फार्म है ये हिमाचल प्रदेश में कब स्टार्ट हुआ था? 1972 से 1973 में। ट्वेल्थ का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। तो देखिए लेवल तो बहुत अच्छा ही है। थर्टींथ है, Chiri and Balu are the kinds of. तो ये चिरी और बालू है ये किसके प्रकार है? सिंपली आपसे क्वेश्चन में यही पूछना चाहता है। ड्रेस है, ऑर्नामेंट्स है, ट्रेडिशनल सॉन्ग्स है या फोक डांसेस है। तो थर्टींथ का राइट आंसर क्या होगा? चिरी और बालू क्या है? थर्टींथ का जो राइट आंसर है वो है ऑर्नामेंट्स। ठीक है, ऑर्नामेंट्स है ये चिरी और बालू। थर्टींथ का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी ऑर्नामेंट्स। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। फोर्टींथ है, when was Shimla municipality designated category one status. तो सिंपली क्वेश्चन में यह कहना चाहता है जो शिमला म्युनिसिपैलिटी थी उसे कैटेगरी वन स्टेटस कब प्राप्त हुआ, तो आपको वो डेट बतानी है। उसके लिए हम पहले ऑप्शन देख लेते हैं। 26 जनवरी 1950, 15 अप्रैल 1948, 31 जुलाई 1871, 1 नवंबर 1907। तो बताइए जो शिमला म्युनिसिपैलिटी थी उसे कैटेगरी वन स्टेटस कब मिला? फोर्टीन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी 31 जुलाई 1871। तो शिमला म्युनिसिपैलिटी को कैटेगरी वन स्टेटस मिला 31 जुलाई 1871 को।
और मैंने ये पीडीएफ इसलिए बनाई है क्योंकि आप अगर पूरा यूट्यूब भी छान मारोगे उसमें आपको क्या मिलेगा, प्रीवियस ईयर पेपर मिलेंगे और उसमें ईजी ईजी क्वेश्चन भी मिलेंगे, तो उनको करने का तो कोई फायदा नहीं, ईजी तो सबको पता है, मुश्किल कराओ तो माने। तो ये सारे मुश्किल क्वेश्चन इसमें मैंने डाल रखे हैं, तो ऐसा नहीं है ईजी तो आपको हर कोई कराने को मिल जाएगा यूट्यूब में, मगर हम क्वालिटी डालते हैं कंटेंट में तभी स्टूडेंट्स देखते भी हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी करते हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसे ज़रूर क्लिक करना ताकि आपको नेक्स्ट आने वाली वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। और बहुत ही अच्छा कंटेंट लाता हूँ ताकि आपकी हिमाचल में जितने भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन करें उसकी प्रिपरेशन आपकी बहुत ही आसान बना दूँ। तो लाइक भी कर देना वीडियो को अगर अच्छी लग रही होगी। फिफ्टींथ है, in which year Gaggal airport was renamed as Kangra airport. तो बताइए कौन से ईयर में जो गगल एयरपोर्ट है उसे कांगड़ा एयरपोर्ट के नाम से रीनेम किया गया था? तो 2005 में, 2011 में, 2001 में या 2015 में। तो कौन से वर्ष में गग्गल हवाई पतन को नाम बदलकर कांगड़ा हवाई पतन किया गया था? तो बताइए फिफ्टीन का जो राइट आंसर है वो क्या है? फिफ्टीन का राइट आंसर है ऑप्शन ए दो हज़ार, सॉरी ऑप्शन ए 2001, ऑप्शन ऊपर नीचे हो गए। तो 2001 में जो गगल एयरपोर्ट था उसका नाम चेंज करके कांगड़ा एयरपोर्ट रखा गया था। फिफ्टीन का राइट आंसर ऑप्शन ए है, मगर ये लिखा तीसरे नंबर पे गया है, तो 2001 याद रखना, 2001 को गगल एयरपोर्ट का नाम चेंज करके कांगड़ा एयरपोर्ट कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which mountain pass join Chamba and Jammu. तो आपको बताना है कौन सा माउंटेन पास है जो चंबा को जम्मू के साथ जोड़ता है। बसोदन है, पादरी है, दुलची है या द्राटी है। तो बताइए सिक्सटीन का राइट आंसर क्या होगा? सिक्सटीन का जो राइट आंसर है वो है पादरी। ठीक है, जो पादरी पास है ये चंबा को जम्मू से जोड़ता है। सिक्सटीन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी पादरी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं seventeen, Lakar Shah a famous Brahmin was in the service of Chamba princely state during the period of. तो ये जो लक्कर शाह है एक फेमस ब्राह्मण था, ये आपको बताना है कि चंबा के किस राजा के टाइम पे था। तो ऑप्शन देख लेते हैं हम, जोरावर सिंह, सुचेत सिंह, श्री भग्गा या गुलाब सिंह। तो बताइए Lakkar Shah a famous Brahmin was in the service of Chamba princely state during the period of. Seventeen का राइट आंसर क्या है? सेवनटीन का जो राइट आंसर है वो है श्री बग्गा। तो श्री बग्गा के टाइम में था ये लक्कर शाह अ फेमस ब्राह्मण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एटीन्थ है, which of the following streams is a tributary of Sutlej river. तो आपको बताना है इनमें से कौन सी सहायक नदी है जो किस सतलुज की सहायक नदी है। आपको सिंपली ये बताना है सतलुज की सहायक नदी इनमें से कौन सी है। नोगली है, बाटा है, असनी है या हरला है। तो बताइए सतलुज की सहायक नदी कौन सी है। एटीन का राइट आंसर क्या हुआ? एटीन का जो राइट आंसर है वो नोगली। तो नोगली क्या है? ये सतलुज की सहायक नदी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं nineteen, Chauhara is a famous dance of. तो जो चौहरा है ये कहाँ का प्रसिद्ध नृत्य है? आपको बताना है उस जगह का नाम। चौहरा कहाँ का फेमस डांस है? किन्नौर और महासू का है, मंडी एंड कुल्लू का है, कुल्लू एंड चंबा का है या किन्नौर और लाहौल स्पीति का है। तो बताइए चौहरा कहाँ का फेमस नृत्य है। तो नाइनटीन का राइट आंसर क्या होगा? जो नाइनटीन का राइट आंसर है वो ऑप्शन है किन्नौर और महासू। तो किन्नौर और महासू का फेमस डांस है चौहरा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं twenty. Who succeeded to the throne of Kangra princely state when Raja Harichand was presumed dead but was actually alive? तो एक बार हिंदी में भी देख लेते हैं। कांगड़ा राजसी राज्य का उत्तराधिकारी कौन बना जब राजा हरिचंद को मृत माना लिया गया जबकि वह जीवित थे? तो बताइए कांगड़ा का राजा कौन बना जब राजा हरिचंद थे, उन्हें मृत मान लिया गया था मगर असली में वो मरे नहीं थे। तो कांगड़ा रियासत के उस समय राजा कौन बन गए थे? मेघचंद बन गए थे, करमचंद बन गए थे, सुवीराचंद बन गए थे या धर्मचंद बन गए थे? तो बताइए ट्वेंटी का राइट आंसर क्या है? ट्वेंटी का जो राइट आंसर है वो है करमचंद। तो करमचंद राजा बन जाते जब प्रज्यूम किया जाता है कि हरिचंद मर गए हैं मगर वो मरे नहीं होते, तो उस समय जो राजा बनते हैं कांगड़ा रियासत के वो करमचंद बनते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेंटी वन है, to tap the curative potential of hot water spring HPDTC has built Turkish type baths near which hot spring in HP? तो इसमें कह रहा है जो हॉट वाटर स्प्रिंग है उनका पोटेंशियल कैप्चर करने के लिए यानी यूटिलाइज करने के लिए जो HPDTC है इसने एक टर्किश टाइप बाथ बनाया है। वो पूछ रहा है किस हॉट वाटर स्प्रिंग के पास बनाया है, खीरगंगा के पास, मणिकरण के पास, वशिष्ठ के पास या ज्योरी के पास। तो 21 का राइट आंसर क्या है? 21 का जो राइट आंसर है वो वशिष्ठ, ठीक है। वशिष्ठ जो हॉट वाटर स्प्रिंग है उसके पास HPDTC ने क्या है टर्किश टाइप बाथ बनाया गया है। तो 21 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। 22 है, which among the following caste of the people in HP are not of Aryan origin? तो कह रहे हैं हिमाचल प्रदेश में निम्न में से किस जाति के लोग आर्य उत्पन्न नहीं है? तो आपको बताना है आर्यन ओरिजिन के नहीं है, कौन सी कास्ट है वो, रास, गिर्स, तुरिस या राथीस। तो बताइए 22 का राइट आंसर क्या होगा? 22 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी तुरिस। तो ये तुरिस है, ये हिमाचल प्रदेश की जो कास्ट है ये आर्यन ओरिजिन की नहीं है। 22 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी तुरिस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 23 है, the central school of Jakhu was originally known as. तो कह रहा है जो सेंट्रल स्कूल है एट जाखू, तो जाखू में एक सेंट्रल स्कूल है, उसका ओरिजिनल नाम बताना आपको कि ओरिजिनल नाम क्या था। Prince Butler school, Ruggs public school, Cax Butler school या ब्रिटिश पब्लिक स्कूल। तो बताइए 23 का राइट आंसर क्या होगा? 23 का जो राइट आंसर है वो है प्रिंस बटलर स्कूल, ठीक है। सेंट्रल स्कूल जो जाखू में उसका ओरिजिनल नाम क्या था? प्रिंस बटलर स्कूल। 23 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, 24 है, which rivulets join Pabbar near Chirgaon in HP. तो कह रहा है हिमाचल प्रदेश में कौन सा नाला चीरगांव के निकट पब्बर में मिलता है? तो बताइए कौन सा नाला है जो चीरगांव के निकट पब्बर नदी में मिलता है? मथरेटी, बसपा, आंध्रा या सिकरी। तो 24 का राइट आंसर क्या होगा? 24 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी आंध्रा। तो जो आंध्रा है ये चीरगांव के पास किस नदी में मिलती है? पब्बर में मिल जाती है। 24 का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी आंध्रा चीरगांव के पास पब्बर में मिल जाती है। 24 का राइट आंसर ऑप्शन सी है।
25 है which reservoir of HP has the distinction of having highest per hectare fish production in the country. तो कहना क्या चाहता है, हिमाचल प्रदेश के किस जलाशय को देश में सबसे अधिक प्रति हेक्टेयर मत्स्य उत्पादन करने की विशेषता प्राप्त है? तो बताइए कौन सा जो है ये रिजर्वियर है, चमेरा है या रंजीत सागर डैम है, पोंग डैम है या गोविंद सागर है, जिसे क्या है डिस्टिंक्शन है highest per hectare fish production का। तो 25 का राइट आंसर क्या है? 25 का जो राइट आंसर है वो option B D Govind Sagar. ठीक है, गोविंद सागर इसका राइट आंसर है। जो गोविंद सागर है इसे डिस्टिंक्शन है पूरे कंट्री में कि हाईएस्ट पर हेक्टर फिश जो है यहाँ पर प्रोडक्शन होती है। 25 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26, अकॉर्डिंग टू एग्रीकल्चर सेंसस 2010-11 what percentage of the total land holdings belong to small and marginal farmers. तो कह रहा है जो सेंसस हुए थे 2010-2011 में, उसमें कह रहा है what percentage of total land, कि टोटल लैंड में से कितनी परसेंटेज जो लैंड है वो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स के पास है। तो बताइए 87.95%, 78.15%, 82.35% ये 72.45%। तो 26 का राइट आंसर क्या होगा? 26 का जो राइट आंसर वो ऑप्शन ए 87.95%। तो 2010-11 की जो सेंसस हुए थे उसके हिसाब से जो टोटल लैंड की परसेंटेज है उसमें से 87.95% किसके पास है? स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स के पास। 26 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 27 है, in which year first HP state finance commission was constitute. तो कह रहा है हिमाचल प्रदेश राज्य वित्त आयोग किस वर्ष बनाया गया था? आपको सिंपली ये बताना है। 1971 में, 1975 में, 1982 में या 1994 में। तो बताइए हिमाचल प्रदेश राज्य वित्त आयोग किस वर्ष बनाया गया? 27 का राइट आंसर है ऑप्शन डी 1994। तो ये डेट्स होती है, इन्हें याद करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो तभी मैं आपको ये पीडीएफ आपके लिए बनाई, क्योंकि इसमें जो है मैक्सिमम क्वेश्चन डेट्स वाले हैं, क्योंकि डेट्स हमें याद नहीं होती। अब आपने एक बार इसको कर लिया तो अगर आप दो महीने बाद भी याद करने की कोशिश करोगे तो आप भूल जाओगे। तो ऐसा इनको रिवाइज ज़रूर करना जो पीडीएफ्स रहती है। और Himachal GK के ईजी क्वेश्चन तो अब आप कर ही लोगे अगर आप तैयारी कर रहे हो, क्योंकि आपने हिमाचल दर्पण पता नहीं दो तीन बार पढ़ ली होगी। तो जो मुश्किल क्वेश्चन है उन पर ज़्यादा फोकस करना है। तो ईजी तो सभी करने वाले हैं, ईजी तो सबके सही होते हैं, जो मुश्किल करता है वही सिलेक्शन लेता है। तो क्वेश्चन क्या दिया था, हिमाचल प्रदेश राज्य वित्तीय आयोग किस वर्ष बना था? 1994 में बना था। 27 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। तो 28 देखते हैं, Chinese traveller Hiuen Tsang described Kullu as. तो कह रहा है चीनी यात्री ह्वेंग सांग ने कुल्लू का वर्णन कैसे किया था? तो बताइए जो चाइनीज ट्रैवलर थे ह्वेंग सांग, इन्होंने कुल्लू को क्या कहा था, वर्णन कैसे किया था? केनलाता, कीलाती, क्वांता पिथा या लैंड ऑफ गॉड्स। तो बताइए 28 का राइट आंसर क्या होगा? तो हर कुछ ही ऑप्शन दे दिए, इसका मैं आपको डायरेक्टली राइट आंसर बताता हूँ। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, द लैंड ऑफ गॉड्स। तो जो चाइनीज ट्रैवलर थे ह्वेंग सांग, इन्होंने कुल्लू को कैसे डिस्क्राइब किया? द लैंड ऑफ गॉड्स के। 28 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 29 है, which district of HP does not fall in the humid sub temperate zone. तो कह रहा है कौन सी डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश की, जो किस जोन में नहीं आती? ह्यूमिड सब टेम्परेट जोन में। तो कुल्लू नहीं आती, ऊना नहीं आती, शिमला नहीं आती या कांगड़ा नहीं आती। तो 29 का राइट आंसर क्या होगा? 29 का जो राइट आंसर है वो है ऊना। तो आपको पता है ऊना सबसे नीचे आता है, अगर आप देखेंगे जो बीच में डिस्ट्रिक्ट आती है वो कौन सी आती है? कुल्लू, शिमला, कांगड़ा। तो ये जो डिस्ट्रिक्ट है ये ह्यूमिड सब टेम्परेट जोन में आती है। कुल्लू आपकी भारी तरफ आती है शिवालिक्स में, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऊना। ऊना नहीं आती ह्यूमिड सब टेम्परेट जोन में। 29 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 30 है, which is the executing agency of Parbati three hydro electric project. तो आपको बताना है जो Parbati three hydro electric project है उसकी एग्जीक्यूटिंग एजेंसी कौन सी है? एनएचपीसी है, एनटीपीसी है, एसजेवीएनएल है या HPSEB है। तो बताइए 30 का राइट आंसर क्या होगा? 30 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन है NHPC, national hydro power corporation. ये इसकी एग्जीक्यूटिंग एजेंसी है Parbati three hydro electric project की। 30 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, where is the Durga Kali temple located in Himachal Pradesh. तो आपको बताना है कि हिमाचल प्रदेश में दुर्गा काली मंदिर कहाँ पर स्थित है। ऑप्शन देख लेते हैं, मंडी में है, थियोग में है, सराहन में है या चौपाल में है। तो बताइए दुर्गा काली टेम्पल हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर है? मंडी, थियोग, सराहन या चौपाल। थर्टी फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो है सराहन। ठीक है, सराहन में क्या है? दुर्गा काली टेम्पल है। थर्टी वन का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारे Telegram Channel का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसे भी ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर आपको फ्री स्टडी मटेरियल मिलता रहेगा, कोई भी हिमाचल प्रदेश में भर्ती आती है उसकी अपडेट्स मिलती रहेगी, तो बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा आपके लिए, उसे जरूर ज्वाइन करना। थर्टी टू है, what was the overall literacy rate in HP in 1951 AD। तो कह रहा है 1951 ईस्वी में हिमाचल प्रदेश में कुल साक्षरता दर क्या थी? तो बताइए क्या लिटरेसी रेट था 1951 में हिमाचल में? 7.98%, 8.5%, 9.33% या 11.57%। तो 32 का राइट आंसर क्या है? 32 का जो राइट आंसर है वो है 7.98%। तो 1951 में हिमाचल प्रदेश में जो लिटरेसी रेट था वो कितना था? 7.98%। तो ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आ रखे हैं HPSSC के, मैं एक भी क्वेश्चन अपनी तरफ से नहीं डाल रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे क्वेश्चन आते हैं। अगर आपको 20 क्वेश्चन आने वाले तो समझिए 15 से 16 आसान क्वेश्चन होंगे और 3-4 ये घुमा फिरा के क्वेश्चन डाल देंगे जो मैक्सिमम स्टूडेंट गलत करने वाले हैं। तो वो 3-4 क्वेश्चन ही है जिसमें आप गलती कर सकते हो, बाकी तो आप ठीक कर ही दोगे। 33 है, at which place Gandhi centenary centre was set up in Himachal in the year 2000। तो कह रहा है 2000 में जो हिमाचल प्रदेश है उसमें गांधी सेंटिनरी सेंटर स्टैब्लिश किया गया था। वो कहाँ पर किया गया था, वो जगह का नाम बताना है। झरलोग में, लेथविन में, ठाकुर द्वारा में या चैल चौक में। तो बताइए गांधी सेंटिनरी सेंटर है ये 2000 में हिमाचल प्रदेश में स्टैब्लिश किया गया था, बनाया गया था, सेटअप किया गया था। तो बताइए किस जगह पे किया गया था। 33 का राइट आंसर है लेथविन। ठीक है, लेथविन में ये स्टैब्लिश किया गया था। 33 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 34 है, who was given with Rajgir as the jagir by Maharaja Ranjit Singh in 1828।
तो कह रहा है जो राजगीर है उसे जागीर के तौर पे दिया गया था महाराजा रंजीत सिंह ने 1828 में, तो किसे दिया था? अनिरुद्ध चंद को दिया, फतेह चंद को दिया, या हीरा सिंह को दिया, या नरेंद्र चंद को दिया? तो बताइए 1828 में महाराजा रंजीत सिंह ने जो राजगीर था उसे जागीर के तौर पे दिया था, किसको दिया था? अनिरुद्ध चंद, फतेह चंद, हीरा चंद या नरेंद्र चंद? तो 34 का जो राइट आंसर है वो है अनिरुद्ध चंद। तो अनिरुद्ध चंद को राजगीर दिया था जागीर के तौर पे महाराजा रंजीत सिंह ने 1828 में। 34 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। 35 है, besides Kinnaur and Lahaul Spiti which district of HP has recorded the lowest percentage of urban population in the 2011 census? तो आपको बताया 2011 में जनगणना हुई थी, तो कह रहा है किन्नौर और लाहौल स्पीति है, इसमें तो लोएस्ट परसेंटेज है ही अर्बन पॉपुलेशन की, जो लोग शहर में रहते हैं। तो पूछ रहे हैं इसके अलावा कौन थी, यानी थर्ड वे स्थान में कौन थी? अगर हम नीचे से देखें कि जैसे किन्नौर में सबसे कम अर्बन पॉपुलेशन है, लाहौल स्पीति में तीसरे नंबर में कौन सी आएगी जिसमें सबसे कम अर्बन पॉपुलेशन है, यानी शहर में जो लोग रहते हैं वो सबसे कम है, परसेंटेज बतानी है। तो बताइए कौन सी डिस्ट्रिक्ट है, कांगड़ा में, कुल्लू में, शिमला में या मंडी में? तो 35 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन है कांगड़ा। तो किन्नौर लाहौल स्पीति के बाद जो है कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट आती है जिसमें अर्बन पॉपुलेशन की जो परसेंटेज है वो सबसे कम है। 35 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 36, in which year Spiti valley was thrown open to local and foreign tourist? तो कह रहा है किस वर्ष में स्पीति घाटी को स्थानीय तथा विदेशी पर्यटकों के लिए खोला गया? तो बताइए जो स्पीति वैली थी उसे लोकल और फॉरेन जो टूरिस्ट होते हैं उनके लिए कब खोला गया था? 1962 में, 1992 में, 1996 में या 2002 में? तो 36 का राइट आंसर क्या होगा? 36 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी 1992 में। तो जो स्पीति वैली है उसे 1992 में लोकल और फॉरेनर्स के लिए खोल दिया गया था, जो भी टूरिस्ट वहाँ आना चाहते हैं वो आ सकते हैं। कब से? 1992 से। 36 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 37 है, in which year first tribal festival Phulech was celebrated? तो कह रहे हैं किस वर्ष पहला जनजातीय त्योहार फुलेच मनाया गया था? तो बताइए कब मनाया गया था? जो फुलेच फेस्टिवल है कब से मनाया जा रहा है? 1987, 1992, 1995 या 1999? तो 37 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए 1987। तो जो फुलेच फेस्टिवल है वो कब से मनाया जा रहा है? सबसे पहले 1987 में मनाया गया था, तो उससे लेके अब तक मनाया जा रहा है। तो 1987 से स्टार्ट हुआ है। 37 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए 1987। 38 है, in which year Himachal Pradesh state consumer forum was setup? तो कह रहा है हिमाचल प्रदेश जो स्टेट कंज्यूमर फोरम है वो कब सेटअप हुआ था? 1972 में, 1983 में, 1989 में या 1994 में? तो हिमाचल प्रदेश राज्य उपभोक्ता मंच किस वर्ष से संगठित किया गया था? तो 38 का राइट आंसर क्या है? वो है ऑप्शन सी 1989। तो 1989 में Himachal Pradesh state consumer forum setup किया गया था।
39 है, which festival in Lahaul area is celebrated after every 4 years. तो कह रहा है लाहौल जो एरिया है वहाँ पर कोई फेस्टिवल है जो हर 4 साल बाद मनाया जाता है। तो कौन सा है? चक्कर है, जिज्जिड़ है, भिंगर है या छोतांग है। तो बताइए 39 का जो राइट आंसर है वो क्या होगा? 39 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए चक्कर। तो जो चक्कर फेस्टिवल है लाहौल एरिया में ये हर 4 साल बाद मनाया जाता है। 40 है, which of the following places was never visited by Guru Gobind Singh. तो जो गुरु गोबिंद सिंह थे उन्होंने इनमें से कौन सा जो प्लेस है उसे कभी भी विजिट नहीं किया। बाकी 3 जगह तो गए मगर एक जगह नहीं गए। कहाँ नहीं गए? मंडी में नहीं गए, नैना देवी हिल्स में नहीं गए, धर्मशाला में नहीं गए या पौंटा साहिब में नहीं गए। तो बताइए जो गुरु गोबिंद सिंह है वो कहाँ पर नहीं गए? 40 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी धर्मशाला। तो धर्मशाला में नहीं गए गुरु गोबिंद सिंह, बाकी मंडी भी गए हैं, नैना देवी हिल्स भी गए हैं और पौंटा साहिब भी गए हैं। तो 40 का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी धर्मशाला है। चलिए 41 देखते हैं। According to the gazetteer of Kangra how many people died in Kangra earthquake. तो क्या है कांगड़ा की जो गैजेटियर है उसमें बता रखा है कि जो कांगड़ा अर्थक्वेक आया था उसमें टोटल कितने लोग मरे थे। तो आपको बताना है कितने लोग मरे थे। 18,314, 19,506, 20,708, 21,312। तो बताइए according to the gazetteer of Kangra कितने लोग मरे थे जो कांगड़ा अर्थक्वेक आया था। 41 का जो राइट आंसर वो है ऑप्शन ए 18314, ठीक है, 18,314। तो कांगड़ा गैजेटियर के हिसाब से जो कांगड़ा अर्थक्वेक आया था उसमें कितने लोग मरे थे? 18,314। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। 42 है, Shimting mountain pass connects Bharmour with. तो जो ये शिमटिंग माउंटेन पास है ये भरमौर को किसके साथ जोड़ता है? चंबा के साथ जोड़ता है, कांगड़ा के साथ, कुल्लू के साथ, लाहौल स्पीति के साथ। तो बताइए शिफ्टिंग माउंटेन पास भरमौर को किसके साथ जोड़ता है? 42 का जो राइट आंसर है वो है option D Lahaul and Spiti, ठीक है, लाहौल स्पीति के साथ जोड़ता है भरमौर को शिफ्टिंग माउंटेन पास। 42 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 43 है, when for the last time sati was practised in Chamba state on the death of Raja Charpat Singh. तो कह रहा है राजा चरपट सिंह की मृत्यु पर चंबा राज्य में सती प्रथा अंतिम बार कब हुई थी? तो बताइए कब हुई थी? तो 1823 में हुई थी, 1829 में, 1835 में या 1844 में। तो जो सती प्रथा थी, आपको पता है सती प्रथा क्या होती है, तो वो लास्ट बार कब हुई थी? चंबा में, जब राजा चरपट सिंह मरे थे तो तब हुई थी। कब हुई थी? 1823, 1829, 1835, 1844। तो 43 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी 1844। तो 1844 में लास्ट बार सती प्रथा चंबा में हुई थी। 43 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 44 है, in which year the first post office branch was open in Keylong. तो कह रहा है जो केलोंग है वहां पर first office branch, post office branch है वो कब ओपन की गई थी? तो 1970 में, 1962 में, 1905 में या 1969 में। तो first post office branch was open at Keylong at, आपको बताना है वो साल कौन सा था। 44 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी 1869। तो 1869 में first post office branch open की गई थी केलोंग में। 44 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। चलिए 45 देखते हैं।
Reshta is a dress worn in, तो जो रेस्टा एक ड्रेस होती है ये कहाँ के लोग पहनते हैं? कोटगढ़ के, कांगड़ा के, कुल्लू के, भरमौर के, आपको ये बताना है। 45 का जो राइट आंसर है वो क्या है? ऑप्शन ए कोटगढ़। तो शिमला वाले तो जानते होंगे जो रेस्टा ड्रेस है कहाँ के लोग पहनते हैं, कोटगढ़ वाले। 45 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। 46 है, which was not the leader of Chamba Riyasati Praja Mandal. तो इनमें से आपको बताना है कौन सा एक लीडर नहीं थे चंबा रियासती प्रजा मंडल के। जसवंत राय नहीं थे, दौलत राम नहीं थे, विद्यासागर नहीं थे या देवीदास मुसाफिर नहीं थे। तो बताइए 46 का राइट आंसर क्या होगा? 46 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी देवीदास मुसाफिर। तो चंबा रियासती प्रजामंडल के लीडर्स ये दोनों तीनों हैं, जसवंत राय भी है, दौलत राम भी है, विद्यासागर भी है, मगर देवीदास मुसाफिर ये एक लीडर नहीं थे चंबा रियासती प्रजामंडल के। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, 47 है, in which year Himachal Pradesh cultural academy was setup. तो कह रहा है किस वर्ष हिमाचल प्रदेश सांस्कृतिक अकादमी की स्थापना हुई थी? तो 2000 में हुई थी, 2002 में, 2005 में या 2010 में। तो बताइए हिमाचल प्रदेश कल्चरल अकेडमी कब इस्टेब्लिश की गई थी? 47 का राइट आंसर क्या है? 47 का राइट आंसर ऑप्शन बी है 2002। तो हिमाचल प्रदेश कल्चरल अकेडमी 2002 में इस्टेब्लिश की गई थी। 48 है, silver deposits are reported in Kinnaur from. तो जो सिल्वर डिपॉजिट है ये किन्नौर में कहाँ मिले हैं? चारागांव में, चांगो में, थकथौ में या पुरबनी में। तो बताइए सिल्वर डिपॉजिट्स किन्नौर में कहाँ मिले? 48 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए चरागांव। ठीक है, चरागांव में क्या मिले? सिल्वर डिपॉजिट्स मिले हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 49 है, old name of Grand Hotel Shimla was. तो शिमला में स्थित ग्रैंड होटल का पुराना नाम क्या है आपको वो बताना है। तो बताइए रोथनी कासल है, बेंटिक कासल है, पीटर हॉफ है या नन ऑफ this है। तो बताइए यहाँ पर पीटे चॉफ लिखा है तो कुछ अलग ही लिख दिया। तो बताइए old name of Grand Hotel in Shimla. तो बताइए ओल्ड नेम क्या था ग्रैंड होटल जो शिमला में है। 49 का जो राइट आंसर है वो क्या है? वो है ऑप्शन बी बेंटिक कासल। ठीक है, बेंटिक कासल उसका ओल्ड नेम था, अब उसे ग्रैंड होटल बोलते हैं जो कि शिमला में है। चलिए 50 देखते हैं, Sikri is the folk dance of which district of HP. तो कह रहा है सिकरी हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? तो बताइए किस जिले का लोक नृत्य है? सिरमौर का है, शिमला का है, कुल्लू का है या चंबा का है? तो बताइए सिकरी जो फोक डांस है वो किस डिस्ट्रिक्ट का है? सिरमौर का, शिमला का, कुल्लू का या चंबा का? 50 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी चंबा। तो चंबा डिस्ट्रिक्ट का फोक डांस है सिकरी। तो वैसे तो इस पीडीएफ में कम से कम साढ़े पाँच सौ प्लस क्वेश्चन होंगे, तो सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन इसमें मैंने डाल दिए, मगर अगर मैंने कराने लगूंगा तो शायद 4 से 5 से 6 घंटे भी लग सकते हैं, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि आप लेवल देख सकते हो बहुत अच्छा लेवल है और यूट्यूब में आपको कोई भी वीडियो ऐसी मिलेगी नहीं जिसमें ऐसे क्वेश्चन करवाए होंगे। तो अगर आपको हमारा स्टडी मटेरियल लेना होगा तो आपको बस WhatsApp करना है, किस नंबर पे? Seven zero one eight one eight six five six one पे, इस पर WhatsApp करना, आपको study material plus test series की डिटेल मिल जाएगी। चाहे हिमाचल का कोई भी एग्जाम हो, जे ओ I T हो, पटवारी हो, क्लर्क हो, अभी हाईकोर्ट क्लर्क का एग्जाम है, आपका प्रोसेस सर्वर का है, तो सभी एग्जाम का स्टडी मटेरियल और टेस्ट सीरीज हमारे पास अवेलेबल है।
इस नंबर पे WhatsApp करना, आपको डिटेल्स मिल जाएगी। और अगर आप हिमाचल प्रदेश में किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप हमसे ऑनलाइन कोचिंग भी ले सकते हो। चार से पाँच घंटे डेली लाइव क्लासेज होती है Himachal GK, India GK, Hindi, English, math, reasoning सभी सब्जेक्ट की बेसिक से एडवांस तक, और बहुत ही मिनिमम फीस हमने रखी है और आपको लाइफ टाइम कोचिंग देने वाले हैं। तो ऐसा है जब तक नौकरी नहीं लगोगे तब तक पढ़ाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में उसकी भी डिटेल्स दी है, आप बैच को ज्वाइन कर सकते हो वहाँ से। बाकी मैं आपसे अगली क्लास में मिलूंगा, तब तक के लिए शब्बा खैर, thank you.